नमस्कार स्वागा टैपका न्यूजरूम पोश्ट में मैं हूँ आपके साथ रोशने से अमिताब बच्चन का फेमस कुज्सो कौन बनेगा करोर पती 15 इस वक्त सबसे जादा पसंद किया जा रहा है इस कायकरम ने अब तक ना जाने कितने लोगों के सपने को पूरा करते वे उन्हें माला माल भी बना दिया है इस सीजन को भी अब तक कई करोर पती मिल चुके है ऐसे में कायकरम का बीता एपीसोड बेहत दिल्चस्परा लेटेस्ट एपिसोड में फास्टेस्ट फिंगर फिर्स्ट राउंड जीतने वाले महरास्ट के प्रतियोगी प्रमूद फास के बिगवी के सामने हौट सीट पर बैठे के वी सी के दोरान अमिताब चन कंटेस्टेंस के साथ सवाल जवाब के अलावा काफी हसी मजा करते भी नजर आते हैं कई बार वो खुद को लेकर भी कई तिलचस्प बाते शेयर करते हैं ऐसे में कंटेस्टेंस भी खेल के दौरान बिग वी से काफी ओपन हो जाते हैं और खुल कर बात करने लगते हैं। गेम के दौरान कंटेस्टेंस प्रमोद ने बताया कि उन्हें फिल्म में देखना बहुत पसंद है और वो रश्मिका मंदाना के बहुत बड़े फैन भी हैं। जब उन्होंने बताया कि उन्होंने रश्मिका को साधी का प्रस्थाव भी वेज दिया था और उन्होंने इसका जवाब भी दिया था। ये सुनकर बिगवी ने पूछा कि क्या उन्हें कभी रश्मिका से बात करने का मौका मिला। इस पर प्रमोड ने कहा कि इस वक्त एनिमल के प्रमोशन में बिजी हैं। महनायक ने सभी पुरुशों को सला देते वे का महिलाव को इंकार करना बहुत पसंद आता है। रश्मिका के लिए कंटेस्टन्स प्रमोड की दिवान की देखकर बिगवी ने उनकी इच्छा पूरी की और उसे एक्टरस से वीजियो कॉल पर बात कराया। प्रतियोगी ने एक्टरस को बताते हुए उनके सभी बॉल पेपर पर उनकी तस्वीरे हैं। रश्मिका ने प्रमोड से वादा किया है कि वो जल्द ही विक्तिगत रूप से उनसे मिलने आई की। इस गेम में प्रतियोगी ने गेम को खुट कर दिया और 12,50,000 रुपे लेकर अपने घर गये। बता दे कि रश्मिका मंद्याना की फिल्म एनिमल में बॉबी देवल, रनवीर कपूर, अनील कपूर लीड रोल में है। पिक बी ने भी रश्मिका के किरदार गितान जली की खूब तारीफ की। अगर आपको मारे वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरू करें। अगर आपने मारे चानल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब करें।